गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं सुमन आपको इस वीडियो में हड़प्पा नगर के इतिहास के बारे में बताऊंगी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जो हड़प्पा नामक नगर है यह सिंधु घाटी सभ्यता का ही एक नगर है और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने पहले काफ़ी कुछ पढ़ा है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में डिटेल से आप वहाँ से इंफॉर्मेशन लीजिएगा। तो देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता में जो हमने नगर पढ़े थे, नगर निर्माण योजना पढ़ी थी, तो उनके बारे में बताऊंगी आपको कि भाई जो वैसे तो सिंधु घाटी सभ्यता में कई स्थल मिले, हजारों स्थल मिले, लेकिन जो पूर्ण विकसित, जो नियोजित जो नगर हैं वो छः हैं। कौन कौन से हैं? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल, चन्हुदड़ो, बनवाली। ये ऐसे नगर हैं जो नियोजित अवस्था में हमें मिले हैं। इनके बारे में एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इन सभी नगरों के बारे में हम अलग-अलग वीडियो देखेंगे, पढ़ेंगे। तो आप सबको पता ही है कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसका काल क्या था? आधे ऐतिहासिक काल था। और आधे ऐतिहासिक काल क्या होता है? जिसमें पुरातात्विक और लिखित दोनों साक्ष्य मिले, लेकिन जो लिखित साक्ष्य वो पढ़े नहीं गए, इसलिए जो आधे ऐतिहासिक काल है उसके बारे में हम पुरातात्विक स्रोतों से ही पता लगा सकते हैं। और इसी आधे ऐतिहासिक काल का एक पार्ट है सिंधु घाटी सभ्यता। और सिंधु घाटी सभ्यता में जो नगर हैं उनमें से एक नगर है हड़प्पा नगर, जिसके बारे में हम इस वीडियो में अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे। हड़प्पा से हमें हड़प्पा का क्या इतिहास है, इसकी खोज किसने करी, यहाँ से कौन-कौन से साक्ष्य मिले हैं, एग्जाम की दृष्टि से इसे कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, इन्हीं सब के बारे में हम हड़प्पा सॉरी इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए-नए वीडियो मिल सके। तो पढ़ते हम हड़प्पा नगर के बारे में। देखिएगा हड़प्पा नगर, तो सिंधु घाटी सभ्यता का उत्खनन का कार्य हड़प्पा नामक स्थान से ही किया गया था, इसलिए इसलिए ही इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ा। हड़प्पा सिंधु सभ्यता की प्रथम राजधानी स्वीकार की गई है। हड़प्पा का प्रथम पुरातात्विक उत्खनन 1921 ईस्वी में किया गया था। प्रथम उत्खनन का कार्य पुरातात्विक विभाग के निर्देशक जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया। 1923 में इसका नियमित उत्खनन प्रारंभ हुआ। इसके अलावा माधोस्वरूप वत्स ने 1923 में तथा ह्वीलर ने 1946 में खुदाई का कार्य किया।
HARAPPA रावी नदी के तट पर मांटगुमरी जिले में पंजाब में स्थित है, जो अब पाकिस्तान में है। HARAPPA के टीले या ध्वंसावशेषों के बारे में सर्वप्रथम जानकारी 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन ने दी थी। HARAPPA शहर का अधिकांश भाग रेलवे लाइन निर्माण के कारण नष्ट हो गया था। यहाँ के अवशेषों में दुर्ग, रक्षा प्राचीर, निवास गृह, चबूतरे तथा अन्नागार महत्वपूर्ण हैं, जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिएगा, HARAPPA से मिले साक्ष्य। तो क्या क्या साक्ष्य मिले HARAPPA से? HARAPPA से एक दर्पण प्राप्त हुआ जो तांबे का बना हुआ है। HARAPPA के बर्तनों पर लेख प्राप्त हुए हैं। यहाँ से प्राप्त कुछ बर्तनों में मानव आकृतियां भी मिली हैं। HARAPPA से प्राप्त मुद्रा में गरुड़ का चित्र है। यहाँ से तांबे की बनी एक इक्का गाड़ी, देखिएगा यह है जो तांबे की एक इक्का गाड़ी प्राप्त हुई है। HARAPPA से कांसे की बनी हुई खिलौना के रूप की गाड़ियां भी मिली हैं। यहाँ से एक समाधि गृह के प्रमाण मिले हैं, जिसे कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन एवं समाधि एच के नाम से जाना जाता है। आर थर्टी सेवन का संबंध HARAPPA चरण एवं एच प्रकार का संबंध परवर्ती HARAPPA चरण से है। HARAPPA से मातृदेवी की मृण मूर्ति मिली है। HARAPPA से लिंग पूजन के सर्वाधिक साक्ष्य मिले हैं। यहाँ से जली हुई ईंटों के आवास तथा जल निकासी के प्रमाण मिले हैं। मानव धड़ मिला है जो लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। HARAPPA पर छह छह की दो पंक्तियों में निर्मित कुल बारह कमरों वाला एक अन्नागार मिला है। यह अन्नागार नदी के निकट ही है, जिससे लगता है कि इससे जल परिवहन द्वारा पानी की आपूर्ति की जाती होगी तथा अन्नागारों के मुंह नदी की ओर खुलते थे, जिससे पानी के रास्ते अनाज का व्यापार किया जाता था। सिंधु सभ्यता के अभिलेख वाली मुहरें सर्वाधिक HARAPPA से ही मिली हैं। HARAPPA से दो कमरों वाले भी बैरक भी प्राप्त हुए हैं, जो शायद मजदूरों के रहने के लिए थे। नगर की रक्षा के लिए पश्चिम की ओर बने दुर्ग को ह्वीलर ने माउण्ट ए- बी की संज्ञा दी है। अब देखिएगा, HARAPPA से मिला विशाल अन्नागार। तो HARAPPA से एक विशाल अन्नागार मिला है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। देखिएगा स्टूडेंट्स, HARAPPA से छः छः की दो पंक्तियों में निर्मित कुल बारह कक्षों वाला एक अन्नागार प्राप्त हुआ है। HARAPPA के ए, के एफ टीले में पकी हुई ईंटों से निर्मित अठारह वृत्ताकार चबूतरे मिले हैं। इन चबूतरों में ईंटों को खड़े रूप में जोड़ा गया है। प्रत्येक चबूतरे का व्यास 3.20 मीटर है। हर चबूतरे में संभवतः ओखली लगाने के लिए छेद था। इन चबूतरों के छेदों में राख, जले हुए गेहूं तथा जौ के दाने एवं भूसा के तिनके मिले हैं। मार्टिमर ह्वीलर का अनुमान है कि इन चबूतरों का उपयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता रहा होगा। श्रमिक आवास के रूप में विकसित पंद्रह मकानों की दो पंक्तियां मिली हैं, जिनमें उत्तरी पंक्ति में सात एवं दक्षिणी पंक्ति में आठ मकानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। प्रत्येक गृह में कमरे तथा आंगन होते थे। इनमें मोहनजोदड़ो के गृहों की भांति कुएं नहीं मिले हैं। मोहनजोदड़ो से के घरों से जो कुएं मिले हैं वो HARAPPA से नहीं मिले। श्रमिक आवास के पास ही चौदह भट्ठों और धातु बनाने की एक मूसा के अवशेष मिले हैं। इसके अलावा यहाँ से प्राप्त कुछ महत्वपूर्ण अवशेष मिले हैं, जैसे एक बर्तन पर बना मछुआरे का चित्र, शंख का बना बैल, पीतल का बना इक्का, ईंटों के वृत्ताकार चबूतरे। ये कहाँ से मिले हैं? अन्नागार के पास से ही ये सारे के सारे साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। अब देखिए, HARAPPA से मिला कब्रिस्तान। तो HARAPPA से एक ऐसा कब्रिस्तान मिला है जिसे समाधि आर थर्टी सेवन नाम दिया गया है। यहाँ पर सबसे पहले माधोस्वरूप वत्स ने उत्खनन कराया था। बाद में 1946 में ह्वीलर ने भी यहाँ पर उत्खनन कराया था। यहाँ पर खुदाई से कुल सत्तावन शवाधान मिले हैं। इन शवों को उत्तर दक्षिण दिशा में दफनाया गया है तथा इनके सिर उत्तर दिशा की ओर होते थे। एक कब्र में लकड़ी के ताबूत में लाश को रखकर यहाँ दफनाया गया था। बारह शवाधानों से कांस्य दर्पण भी पाए गए हैं। एक सुरमा लगाने की सलाई, सिप्पी की चम्मच तथा कुछ पत्थर के फलक, जिन्हें ब्लेड भी कहा गया है, वो पाए गए हैं। HARAPPA में सन 1934 में एक अन्य समाधि मिली थी जिसे समाधि एच नाम दिया गया था। इसका संबंध सिंधु सभ्यता के बाद के काल से था।
अब देखिएगा HARAPPA नगर का नाश कैसे हुआ, पतन कैसे हुआ? तो HARAPPA सबसे पहला खोजा गया सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल था। इसे ईंट चुराने वालों ने बुरी तरह से नष्ट कर दिया था। 1875 में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के पहले जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम, जिन्हें भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है, उन्होंने लिखा है कि प्राचीन स्थल से ले जाई गई ईंटों की मात्रा लगभग 100 मील थी। लाहौर से मुल्तान के बीच बिछाने के लिए पर्याप्त थी। इस प्रकार इस स्थल की कई प्राचीन संरचनाएं नष्ट कर दी गई। इसके विपरीत मोहनजोदड़ो कहीं अधिक संरक्षित था, ठीक है ना। अब देखिएगा कई बार परीक्षा में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिएगा कथन, कथन क्या है? HARAPPA सभ्यता के नगरीकरण से सामाजिक विभेद का पता चलता है, ठीक है। कारण देखिए, कथन तो है कि भाई HARAPPA सभ्यता के नगरीकरण से सामाजिक विभेद का पता चलता है। कारण क्या है? हड़प्पाई नगर दो भागों में बटा हुआ था। पश्चिमी भाग टीले पर स्थित सुरक्षित दीवार से घिरा हुआ था। तो इसका आंसर क्या आएगा? कथन और कारण दोनों सही है तथा यहाँ पे व्याख्या हो रही है। HARAPPA से मिले ऐसे साक्ष्य जिनके बारे में परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, वो कौन कौन से देख लीजिएगा। एक बर्तन पर बना मछुआरे का चित्र, शंख का बना बैल, स्त्री के गर्भ से निकला पौधा, पीतल की बनी इक्का गाड़ी, गेहूं तथा जौ के दाने, ईंटों के बने वृत्ताकार चबूतरे आदि महत्वपूर्ण साक्ष्य हैं। तो कई बार पूछ लेते हैं कि भाई एक बर्तन में बना मछुआरे का चित्र कहाँ से मिला है, शंख का बना बैल कहाँ से मिला है, इक्का गाड़ी कहाँ से मिली है। तो इनको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। HARAPPA से प्राप्त दो टीलों में पूर्वी टीले को नगर टीला तथा पश्चिमी टीले को तथा सॉरी यहाँ पे थोड़ा डिस्टर्बेंस हो गया। तो देखिएगा HARAPPA से प्राप्त दो टीलों में पूर्वी टीले को नगर टीला तथा पश्चिमी टीले को दुर्ग टीला कहा गया है। तो ऐसे भी कई बार पूछ लेते हैं कि भाई HARAPPA से जो दो टीले मिले हैं उनमें से पूर्वी टीले को क्या कहा गया है? नगर टीला, और पश्चिमी टीले को क्या कहा गया है? दुर्ग टीला। HARAPPA के उत्खनन से एक पूर्ण नियोजित नगर के प्रमाण मिले हैं और यह नगर ऊपरी एवं निचले दो भागों में विभक्त है। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, आज हमने इस वीडियो में HARAPPA नगर के बारे में पढ़ा है और आगे के वीडियोज में भी हम सिंधु घाटी सभ्यता के जो और भी नगर हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो आप हमें Facebook पे लाइक और शेयर करें, Twitter पे आप हमें फॉलो करें और WhatsApp पे बने हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको नए नए वीडियो और इतिहास के बारे में नई नई जो इन्फॉर्मेशन है वो हम पोस्ट भी डाल रहे हैं, उन सबसे आपको इतिहास के बारे में पता चलेगा। धन्यवाद।